नमस्ते ये सेशन में आज मैं आपको हिंदी में क्रॉस ट्रेडल होल और उसके पेटालेस बिंदू के बारे में परामर्श के बारे में बताऊंगे अचली मुझे बहुत सारे लोगों का इमेल आया और उन्होंने बताया कि उनको एक सेशन हिंदी में चाहिए जो बहुत ही महत्वपुर्ण जो सेशन है ये जो क्रॉस करें होल उनको हिंदी वेचे क्योंकि हमारे साथ बहुत सारे हिंदी भाषी लोग शामिल है तो उनके मैं तो जो के बंबय में पैदा हुई है और बंबय की हिंदी है तो प्लीज फर्गिव में बट मैं कोशिश करूंगी तो ये जो होल है उसको हम लोग बोलते हैं क्रॉस क्रेडल होल्ड क्रेडल मतला पार्णा पार्णा जभी बच्चे को पार्णे में जूले में डालते हैं उसको बोलते है like a parna, in Gujarati we call it parna, in Hindi we call it jhula, तो यह जो traditional hold है, उसको बोलते हम उसको jhula paddati, ठीक है? यह उस jhula paddati में क्या होता है, कि जब भी आप बच्चे को दूद पिला रहे हो, तो यहां पर जो पाजू से आप दूद पिला रहे हैं, वही हाथ से आप बच्चे को पकट रहे हो, तो normally हम लोग देखते हैं कि फील में सारी मदर ऐसे दूद पिलाती है, जो cross cradle है, cross मतलब cross हाथ से मदर को पकड़ना है, जो जो पाजू से दूद पिला रहे हैं, वो उसके cross पाजू से बच्चे को दूद पिला रहे हैं, और इसको बोलते हम लोग cross cradle, cradle मतलब जूला, क्रोस जूला पद्दती तो यह जो पद्दती है जो बहुत लोग को यह पद्दती मालूम नहीं है हम लोग अमेरिका में बहुत लोगों को यह पद्दती से दूर पिलाना सिखाते हैं बहुत सारे सेंटर्स है वो क्रोस क्रेडल पद्दती यूज करते हैं और हम दोगों ने देखा है जैसे आपने हमारे अगले सेशन में देखा था कि ये क्रॉस करेल पद्दती से हम लोग को बहुत अच्छे रिजल्ट मिले है तो आपको ये पद्दती में आपको आज सिखाऊंगी ठीक है तो सबसे पहले तो आपको जानना है कि मां को कभी कित्मालों में वो है रोना तो वो लोग क्या करते हैं कि जब प्शा रोता नहीं है तब तक वो बच्ची की जो आगे के भुग के संकेत है उनको पता नहीं चलता है और वो लोग रहा देखते हैं कि जब भी बच्चा रोएगा तभी मैं दूद wondering लेकिन जब तक वह बच्चा रोया मतलब बहुत लेठ हो गया जब भी बच्चा रोता है जब आप माता मच्छे को लेती है दुद पलाने के लिए तो वह बच्चा इतना इरिटेबल होता है इतना रोता है कि उसको लैच मुँख की पकड होती है मा के स्तन से वो अच्छी नहीं होते है क्योंकि वो बहुत इरिटेबल होता है तो आपको यह ध्यार में रखना है मा को समझाना है कि जो आगे के भूग के संकेत है वो उसको कैसे पचाना तो कौनसे काई आगे के संकेत है बच्चा पहले तो क्या करता है कि थोड़ा सा जमाय थोड़ा सा इलता है थोड़ा सा इधर उदर देखता है इसके मूँ भी थोड़ा खोल के वो ऐसे-इसे करेगा उसको मोग का इंग्लिश में रूटिंग रिफ्लेक्स पोलते हैं फिर दूसरा क्या करता है कि बच्चा मूँ खोलता है तो थोड़ा सा ज्यादा मूँ का यह बताना है कि आगे के संकेत आगे की जो पहली पहली जो पूखे उसके संकेत मा को जानना जरूरी है तो जैसे बच्चा जैसे पहले जो दो तीन चार हफते होते तो जैसे बच्चा थोड़ा थोड़ा हिला भी तो भी आपको बच्चे को तुरंत उठाके उसको बच्चे पहरना होते कि वो 3 घंटा 5 कि爸爸 था तो वो टांव में आपको बच्चे ने दूद नाँपिया या बच्क नहीं उटा तो आपको तीन गंटे के बाद बच्चे को उटा कि उसको दूद भी पिलाना है तो आपको रहानमे रखना है कि रात में अगर तीन गंड़े के जादा प्रॉब्लेम क्यों है क्योंकि हमारे बारत में जो बच्चे जो पैदा हो रहे वो कमजोर पैदा हो रहे मतलब उसके जो वजन जो आवरेज जो होना चीए यह सवातिन किलो आवरेज जो होना चीए डबली ओचो ग्रोफ चाट के हिसाब से वो हिसाब से हमारे बच्चे उतने सवातिन किलो की पैदा नहीं हो रहे तो आपको पहले तीन महिने में उसको बहुत सारा उसका ग्रोफ केच अप करना है उसके जो विकास है उसको बहुत बच्चा अब बच्चा अब बढ़ना चाहिए तो वो मैं आपको बताओंगी तो आज हम लोग अपने पैतालेज जो बंदू है उस फोकुस करते हैं तो सबसे पहले तो मदर को लग रहा है कि चलो बच्चा भी थोड़ा हिल रहा है तो सबसे पहले उसको क्या करना है बच् करने के पहले मा को तयारी करनी अपनी खुद की तयारी करनी है तो मा को कौन से क्या तयारी करनी है सबसे पहले उसको मा को साबुन से हाथ दोना है क्योंकि कही बार क्या होता है कि माने कुछ छुआ कुछ बात्रूम गई या कुछ तो कुछ किचिन में काम किया तो उसके हाथ क अच्छा होना बहुत important है उसको पहले साबून लेना है और साबून से हाथ दोना है और फिर उसको एक glass उबाला हुआ और ठंडा किया हुआ पानी पिना है तो इसमें क्या करना है आपको मा को बता है कि थोड़ा सा पानी मलब पूरे जो दिन का जो है एक या डो लीटर जितना पानी उबालके उसको ठंडा करके वो पानी मा को पीना है ठीक है और फिर आपको क्या करना है कि फिर मा को अपना position लेना है ठीक है तो वो position मा अपना position कहां पे लेगी जहां पे बच्चा सो रहा है तो जहां पे उसको दूद पिलाना है वहां पे जाके वो basically अपना position देगी तो most likely थो बच्चा हमेशा या तो बैड पे होता है या तो जूले में होता है तो वह वहां पर मा बैठ सकती है सबसे पहले उसको बहुत पुजीशन जो उसका होना चाहिए, बहुत सीधा होना चाहिए उसके जो पीठ है, वो एकदम स्ट्रेट होनी चाहिए आगे की तरह जुकी नहीं होनी चाहिए और पीछे जो support है ना back support होना बहुत ज़रूरी है तो जैसे हम लोग जबी slum में काम करते हैं तो हम लोग हमेशा बताते हैं मा को कि उसका जो पीठ है वो दिवाल की तरफ होगा तो she will get some support तो वो आपको ध्यान में रखना है और दूसरा क्या करना है कि मा को बताना है कि आप उसके जो कंदे है वो कंदे बिल्कुल सीधे रखना है आगे की तरह जुके होए नहीं होनी चाहिए या तो पीची की तरह बहुत stress भी नहीं होना चाहिए तो उसको मदर को बोलो कि बहुत आराम से उसको बैठना है क्योंकि वो क्या होता है कि जबी बिगिनिंग में जबी पहले-पहले मच्छे को बहुत टाइम उसको दूद पिलाना पड़ता है तो अगर अपना खुद का पुजिशन ठीक नहीं होगा तो मा बहुत थंक जाएगी और वो थंक जाएगे तो फिर जो विचार है वो करना बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि उससे वो दूद बाहर निकलने का जो हॉर्मोन है वो हॉर्मोन बढ़ेगा उसकी बॉड़ी में ठीक है तो यह तो हो गया फिर उसको क्या करना है कि उसको रहनी रहना है क्योंकि अभी वो बच्चे को उठाने वा होता है और फिर टाइट इक्तम टाइट चुडिदार पहना होता है कि जो भी कूर्टा पहना होता है तो वो लोग कूर्टा ऐसे उपर करते है और फिर वो जो ब्रा होती है वो बिना खोले वो पस उपर कर देती है तो जैसे वो ब्रा इतनी टाइट अगर उसने स्तन के उप को वह बूरा जो प्रेशर है वह मा के स्थन पे आएगा तो वह कि सब्स्पोर्ग को स्थन पे दिखाती हूं तो यहां पर क्यों आदा कि अगर बाका प्रेशर बहुत एकदम टाइट प्रा का प्रेशर अगर स्थन पे अया तो क्या होगा कि यहाँ पर दूद्ध बंध रहा है, लेकिन इसकी नलिया, वो नलिया साइव बहार निकल रहा है, वो नलिया जो है, वो सब बंध हो जाएगे, यारे दूद्ध already बाहर नहीं निकल रहा है तो जो गरंती है वहाँ पर गाट होना चालो हो जाएगा और अपने उसका इलाज तुरंट किया नहीं तो उस वहाँ पर हो जाएगा infection एक बर infection हो गया तो फिर मतलब वो you know of course doctor वो infection निकालने के लिए वहाँ पर you know इन्सेशन करेगा वो पस निकाले गया यह सब problem complications है तो यह हम लोग को complication ऐसा सला देनी है मांको को यह सारे complication ना होए ठीक है एक वर आपने सही सला दी कि मांको क्या करना है कि संपान कराने के time मांको बोलो कि ब्रा मत पहने अगर ब्रा पहना भी है तो उसको बोलो कि वो ब्रा को निकाल दे और जो कपड़ा जो पहना हुआ है सबसे बढ़िया तो अफकॉस ब्लाउस ही है तो अगर ब्लाउस वो आगे से मदर ने पूरे बटन निकाल दिये बहुत टाम ऐसा होता है कि मां सिर्फ तीन या चारी बटन निकालती है नीचे के उपर का वही रखती तो वा अभी वो रेडी हो गई, now she is ready to breastfeed, तो अभी उसको क्या करना है बच्चे को लेना है बहुत टाम ऐसा होता है कि 2-3 घंटे और बच्चा नहीं उठ रहा, तो माँ माँ को उठाना पड़ेगा. तो वो भी मैँ आपको बताती है कि कि बच्चे को कैसे उठाना, अभी ओपने हो गई है, और अभी वो बच्चे को उठा रही है. तो सबसे important चीज यह है, बच्चे को उठाने के लिए आपको क्या करना है, तो सबसे पहले तो बहुत बार आपने देखा होगा कि मा क्या करती है, बच्चे को टोपी पहनाया हुआ है, बच्चे को mittens पहनाया है, तो आपको वो सारा जो extra covering layers है वो सब निकालने है ठीक है तो टोपी निकालनी है उसके मोजे निकालने है उसके 2-3 जो blanket है वो निकालने है अगर 2-3 कपड़े पनाए तो सारे कपड़े नहीं निकालने एक कपड़ा रखना है लेकिन at least जो extra जो कपड़े है जो sweater है वो सब आपको निकालना है क्योंकि जितना बच्चा वो cover होगा इतना उसको उठने में तकलीफ होगी तो जैसे आपने वो कपड़ा निकालना चालो किया तो बच्चा तुरंत ही उठेगा दूसरा क्या करना है कि अगर ये सब करने के बाद भी अगर बच्चा नहीं उठ रहा है तो आपको बच्चे को sitting position में लेना है तक है तो sitting position में ऐएक ऐसे लेना है आपको बच्चे को आपकी गोधि में बठाना है और आपकी जो उंगलिया है वो बच्चे के कान के आगे आएगी और आपकी जो हथेली है वो बच्चे के जो चाती है वहाँ पर आपकी हतेली रह fracture तो ऐसे करके आपको थोड़ा उसको आगे की और जुकाना है बच्चे को और तुरंत वो बदब दो या तीन मिनिट में अगर बच्चे को भूक लगी है तो वो दो या तीन मिनिट में बच्चा उठ जाएगा और आपको तुरंत ही वो आख खोल के यहां वहां देखने के जो स्पाइन होता है उसकी जो करोर यह जो स्पाइन होता है वहां पर आप यू कें डू लिटल बिट ओफ टिकलिंग कर सकते हैं आप थड़ा गुद्गुद्धी करते हैं और फिर बच्चा अभी उठ गया ठीक है अभी जैसे बच्चा उठा तो आपको क्या करना है पस्ट मुझे लेफTH बाजू से दूद पिलाना है लेफघ बाजु से तो आपको बच्चे को राइट जो आपकी बगल है वहां पर बच्चे को रखना है और यह जो हाथ है जो मैंने बच्चे के सिर पकड़ा हुआ था बच्चे का सिर वह हाथ को नीचे लेके दूष्ण Corn वाला जो हाथ है वो आपको तुरंती बच्चे को पूरर बाडी को support करना है ठीक है तो यह आपको ध्यान में रखना है कि अभी यह जो लेफ्ट पाजुसे में दूद पला रही हो तो रैट पाजुसे आपको बच्चे को बंगल में डालना है और उसको तो यह तो हो गया आपको बच्चे को कैसे पकड़ना है अभी इसमें भी बहुत सारे थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसमें क्या होता है कि बहुत टाइम मदर जो है यहां पर बरुबर बगल में नहीं डालती है मतलब वह उसका बच्चा है थोड़ा धरवाद ध में टिखने चांट याद रहता तो में चोइडारण डेती हूँ फिल्ड में मेरा उदारण यह है कर जब आप सब liters कोई भीद किया कोई देखने जाती है को की शिने यह तो आप कभीदल देकर झाते तो तो वीगा पर्स लेके यह एसा जो बगल में जो पर्स डालते है तो तो ऐसे आपको पकड़ना है, यह जो उसके पैर है, आप मा के राइट बंगल में डालना है, टीक है, अभी उसकी जो हिप है, बच्चे का जो हिप है, यह वाला जो हिप है, वो थोड़ा भाहर निकालके, यहा की जो Angle है, यह आपका कोंणी का जो Angle है, वहाँ पर उसको बच को थोड़ा कौनी पर बठा दिया तो वो बच्चा अभी नीचे सिरकेगा नहीं क्योंकि अगर बच्चा अगर slip हो गया तो जहां पर वो उसकी मुझ की पकड जो बहुत अंदर होनी चाहिए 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 के अंदर वो फिर वो बहार निकलाएगी तो इसलिए आपको यह में रखना है कि उसका जो हिप है वो यहां की जो कौनी है कौनी के एंगल में वो फिट हो जाना चाहिए ठीक है अभी क्या हो रहा है कि अभी यह जो यहां का जो पोजिशन है वो अभी बिल्कुल सही है ठीक है यहां पर पूरा बॉड़ी सपोर्ट है आपने पूरा मैंने यूजेए इसके हिप शाप पी सपोर्टिए उसके पीट चाहरो के उसके पूरी सपोर्ट है और उसके बच्ची के जो त्युब आपको बताऊंगे कि वह कैसा करना है उसके पहले आपको ध्यान में रखना है कि मा का जो शरीर है वो बिलकुल स्ट्रेट होना चाहिए कभी-कभी आपने देखा होगा मा क्या करती कि वो ऐसे नीचे जूपती है बच्चे को उपर नहीं उठाती है लेकिन वो नीचे जूपती है तो यह तो हो गया आपकी मा की तैयारी अभी दूसरा पॉइंट है कि आपको यहां से कैसे बच्चे को पकड़ना है उसका जो सिर है तो एक मदर को यह पता सकते कि हमारे कान के पीछे एक हड़ी है यह वाली हड़ी है तो आप मा को बोलो कि चलो हड़ी को चूओ तो जैसे वह चूएगी उसको पता चलेगा कि उसका उंगलिया है कहां पर होनी चाहिए तो यह जो हड़ी है उसको हम लोग इंगलिश में बोलते हैं मेडिकल टम में में मैस्टोइट बोन बोन मतलब हड़ी तो यह जो मेस्टोइट नाम की जो हड़ी है वहां पर मा के हाथ होने चाहिए तो जैसे वह मा के हाथ वहां पर होते है फिर यह जो हतेली है यह वाली हतेली यह बच्चे के पीठ पर जाएगी तो यह उपर के जो पीठ है वहां पर मा की हतेली का सपोर्ट तो इसी तरह अभी बच्चे अभी बच्चा अभी स्तन पे आ रहा है बच्चे की तयारी भी है और मा की तयारी भी है एक पॉइंट बहुत इंपोर्टन्ट है कि जब भी बच्चा आ रहा है तो मा की जो चाती है और बच्चे की चाती है वो अब दबनी चाहिए मतलब दीरे स जो लगाव बहुत नसदीक होना चाहिए क्योंकि अगर बहुत दूर होगा तो बच्चा दूद नहीं कीच सकेगा तो भी माशो को बोलना है कि एक तो आपने पूरा body support बता दिया धीक है दूशरा आपने बता दिया कि बच्चा पूरा सीधी लाइन में होना चाहिए सीधी लाइन मातलब कैसे होगा कि यह आप पता यह आप देख रहे hitting कि पूरा जो बच्चा है एक्तम सीधी लाइन में उसका मतलब बच्चे के कान बच्चे के जो यह shoulder joint इह website joint और उसका जो कि उसका जो पेठे उपर होता है तीक है आकाश की तरफ और उसका जो गर्दन है उसका जो सिर है वो ब्रेस्ट की तरफ होता है तो यह अगर पोजिशन हो गया देखे यह है आपकी पोजिशन आप आप भी सोचिए कि अगर आप जबी खाना खाते हो तो आपकी जो गर्दन ज वो आपकी बोड़ी पूरी सीधी होती है, उसका मतलब क्या है कि आपकी कान, आपका शॉल्डर जॉइंट और आपका हिप है, वो बिल्कुल सीधी रेकाम है, ठीक है? तो बच्चे कोबिए आपको सीधा ही रखना है, ऐसी रखना हैं, अपको ऐसे नहीं मुणाना है, आपको बहुत problem होगा निवाला निगलने में ठीक है तो इसी थरह आपको ध्यान में रखना है आपको यही सोचना है कि यह बच्चा मैं हूँ अगर मुझे खाना है तो मैं कैसे खाऊंगी तो बच्चे का बिल्कुल जो सिर है एक्तम सीधी रेका में होना चाहिए अगर यह सीधी रे दूसरा क्या होता है कि बहुत टाइम बच्चा मा की तरफ देखता है ऐसा तो यह मा की तरफ अगर मा की तरफ उसने देखा तो क्या होगा अगें उसका सिर थोड़ा साइड में हो जाता है उसका खाना कहां पर है उसका खाना स्तन है तो उसका जो सिर है बिल्कुल स्तन के सा बिल्कूल इधर उदर नहीं होना चाहिए, क्योंकि जैसे उदर उदर हो गया, तो उसका मतलब बच्चे का सिर जो है, थोड़ा मुड़ जाएगा, ठीक है? तो यह जो है, यह पोजिशन है, यहाँ पे वो स्तान, बच्चा स्तान की तरफ देख रहा है, तो जबी भी आप जबी भी आप पानी पीते हैं, तो आप हमेशा थोड़ा सेर उपर करते हो, और फिर पानी पीते हो, है कि नहीं? क्योंकि अगर आपने सेर को सिफ सीधा रखा, या तो थोड़ा नीचे की तरह जुकाया, तो आप निवाला नहीं निकल सकते, पानी भी नहीं पी सकते, कुछ यह जो है, तो यह आपको बच्चे को भी ऐसे ही लाना है, तो बच्चे को कैसे लाना है, जबी आप उसको ला रहे हो ब्रेस की तरफ, तो उसका जो सिर है, वो थोड़ा उसका बाहर की तरफ होना चाहिए, तो जबी मैं भी अगर बच्चे को सपोज यह है बच्चा ऐसे आ चाहिए उसका मतलब आप चो ला रहे है तो आपको जो पीछे का सिर है वह आपको थोड़ा का सनी तरफ ले की चहाना पड़ेगा और फर इसको बच्चे को स्तन पर लाना पड़ेगा तो यह दो जो पॉंड है अगर आप को यह दो तीन पॉंड standard कर आ लेकिकल है अगर वो skill आपको आ गई तो definitely you will see very good results जो हम लोगों ने field में हम लोग देखते हैं बहुत district level पे हम लोगों ने देखा है कि बहुत अच्छे वज़न बढ़ रहे है ठीक है और वहाँ पे तो actually balance cutter में तो जो हम लोगों ने जो training की थी वो बोले अभी तो हम लोगों चोटे-चोटे बच्चे सैम में में मिली नहीं रहे क्योंकि इतना अच्छा वो दूद्ध पी रहे है मा का दूद्ध इतना अच्छी तरह हर टाइम वो चूषते तो इतना दूद आता है तो इस सारी टिकनिक पर हम लोग ने बहुत ध्यान दिया तो यह थोड़ा जो skill है आप उस पर ध्यान दीजे और आप definitely आपको result मिलेगा ठीक है तो चार पॉइंट कांट से हो गए position के तीन पॉइंट होए अभी एक पॉइंट अभी भी मैं आपको बताने वाली हूँ चौथा पॉइंट है कि जभी आप बच्चे को ला रहे हो चाती की तरफ चीक है तो जो नीचे का काला भाग है जहां पर नीचे के होट है वो ला नीचे का काला भाग बच्चे के मुह में जाना चीए उसका क्यों कारण क्या है कि कि आप सोचिए कि जभी आप खाना खाते ह कभी भी सुपोज की टिजिए आप का सकते हो लों हमेशा जो निवाला है वह मेशा नीचे के होट की तरफ रखते हो ख़ी उपर कि तरफ नहीं रखेंगे नीचे के होटके क्योई। कि आपका ये जो जॉ है इसको बुलते हैं , ये जो नीचे वाला जो है आप आप उपर आप'mे को रहाते है जितना नीचे का काला बाग बच्चे के मुढ में होगा, उतना वो पच्चा प्रेशर से वो दूद निकाल सकेगा, ठीक है? क्योंकि जो दूद की नलिया है, वो सारी जो काला बागे वहाँ पे नीचे होती है, लेकिन क्योंकि वो नीचे का जड़पा हिलाता है, इसलिए हम अगर जब आपको तुटोरल के माधियम से मैं दिखाऊंगे आपको लेकिन आपको दिहान में रखना है कि केसे बच्चे को लाना है अगर जब ला इप बच्चे को दॉछ को फीटो यह विह बोलते अंगलीश में उसका जा जो ना कना यह वाला जो यहां पर यह वाली काटि लिज है वो आपको stunt के जो निपल है वहाँ पर लाने हैं ठीक है क्योंकि अगर आपने वह वाली ऐसे करें तभी आप बच्चे का जो सिर है तोड़ा बाहर निकलेगा अगर आप सीधा ला रहे हैं अगर सपोज आपको यह जो नाक की जो टोच है अगर आप नाक की टोच ऐसा लाएंगे तो फिर क्या होगा कि उपर का काला भाग भी जाएगा और नीचे का काला भाग भी जाएगा और यह जो मेरे जो गरदन है वो बहार की तरफ नहीं गुम र रखना है कि अगर सब्सक्राइब बच्चे को आप स्टन की तरफ ला रहे हैं तो वह स्टन का जो यह है वह आपको यह वाला भागे यह वाला वो निपल के सामने आना चाहिए ठीक है तभी बच्चे का जो सिर है वह थोड़ा पीछे की तौर गुमेंगा तो चार पॉइंट ह मैं फटा फट आपको वापस बता देती हूँ पुजिशुनिंग के चार पॉइंट है डबली उचे के चार पॉइंट से बहुत इंपॉर्टंट है एक तो बच्चे पूरा सीधी रेखा में होना चाहिए पूरा होरीजोंटल मतलब पूरी सीधी लाइन ठीक है ऐसी सीधी अधोर हेँ आफानी होना चाहिए एसा थोड़ा जो अधोरी नी यह अधिन वफ एप में दम सीधी लाइन अधिले पूरा जींटरा चोफ्योंटसिंट यह रूड़ी पारीजोंटां लाइन सीधी लाइन ठीक है फिर उसको पूरा बोड़ी सपोर्ट देना है तो जैसे मैं यह खोना चाहिए और बच्चा के जो सिर है थोड़ा गर्दन वह थोड़ी पीछी की तरफ मुढ़नी चाहिए ठीक है और बच्चा जब आ रहा है तो उसका जो नाक का ये जो यह वाला भाग है वो निपल के सामने होना चाहिए तो ये बच्चा अभी रेडी है अब ये पंच यहाँ पर नपल आ है ya sak你看 है यहां पर निपल के बहुत कर तु क्या वगा स्तन में बच्य को गar dan आगे की तरफ जुकाना पड़ेगा और वो अगर आगे की तरफ जुकाया उसका मतलब बच्चा अभी ऐसे दुद पेगा ज्यादा दुद नहीं पेगा वो थग जाएगा बच्चा ठीक है तो आपको ध्यान में रखना है दो तिन पॉइंट्स हो यहाँ पे कि जब बच्चा आ रहा है तो उसकी जो नाक के यह वाला भाग है वो निपल के सामने होना चाहिए उसकी गर्दन थोड़ी पीछी की तरफ जुकी होनी चाहिए ठीक है और जी सारा दोसरे दो-तिन पॉइंट मैंने बताएं यह होगे आपकी चार पॉइंट ओकी थैंक्यू झाल